हेलो क्लास, हम लोग क्या पढ़ रहे थे? हम लोग Electrochemistry में Nernst equation को पढ़ रहे थे। लास्ट क्लास में भी हमने आपको Nernst equation पढ़ाने की कोशिश की थी, आधा हमने पढ़ाया था और आधा के लिए हमने 50% जो पार्ट बचा था उसके लिए हमने कहा था कि हम नेक्स्ट लेक्चर अटेंड लेंगे। लेकिन दिक्कत क्या थी कि जो पहला क्लास मेरा हुआ था वो तो बेटर था, लेकिन दूसरे क्लास में इतने कम बच्चे हो गए थे कि वो पूरा नहीं हो पाया था। तो मैं ये क्लास फिर से आपका Electrochemistry में Nernst equation को बताऊंगा। हमने आपको बताया था कि गैल्वेनिक सेल हमारे सिलेबस में नहीं है, तो गैल्वेनिक सेल के बारे में तो हम लोग केवल इतना जानेंगे क्योंकि Nernst equation को अगर पढ़ना है तो गैल्वेनिक सेल आपको आना चाहिए। तो Nernst equation को पढ़ने के लिए गैल्वेनिक सेल आना चाहिए, लेकिन हम लोग गैल्वेनिक सेल में डिटेल में नहीं जाएंगे। और गैल्वेनिक सेल में डिटेल में इसलिए नहीं जाते हैं क्योंकि इस बार 2020 में आपके सिलेबस को रिड्यूस किया गया है, जिसमें गैल्वेनिक सेल के पार्ट को या फ्यूल सेल को या लेड स्टोरेज बैटरीज को, इन सबको आपके सिलेबस से रिड्यूस कर दिया गया है। ये सब बातें तो हम लोग बिल्कुल नहीं पढ़ने वाले हैं, है ना। बट हम थोड़ा सा Nernst equation में जाने से पहले गैल्वेनिक सेल के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हम लोग देंगे। गैल्वेनिक सेल आपका, गैल्वेनिक सेल हमने लास्ट बताया भी था, लेकिन फिर भी हम लोग बता देते हैं गैल्वेनिक सेल के बारे में। Galvanic cell is just opposite to electrolytic cell, मतलब इलेक्ट्रोलिटिक सेल का जस्ट अपोजिट है। यहाँ हो क्या रहा, वहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी वहाँ इलेक्ट्रोलिटिक सेल में केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही थी, लेकिन गैल्वेनिक सेल में क्या होगा, गैल्वेनिक सेल में आपका होने क्या वाला, अब मैं रुकूंगा नहीं, अब चाहे एक बच्चा पढ़े, दो बच्चा पढ़े, दस बच्चा पढ़े, मैं भी अब उसी तरह से आऊँगा जिस तरह से और लोग पढ़ाते हैं, जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी आऊँगा, पढ़ाऊँगा। आप एक बच्चा पढ़े, दस बच्चा पढ़े, बीस बच्चा पढ़े, मैं अपनी ड्यूटी करके जाऊँगा केवल। तो गैल्वेनिक सेल में हम लोग क्या देखेंगे, गैल्वेनिक सेल में हम लोगों को पता है कि जो केमिकल एनर्जी है, क्या भाई, केमिकल एनर्जी, केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होती है, केमिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। Chemical energy convert into electrical energy, ये बात हमको पता होना चाहिए। Chemical energy convert into electrical energy, ये बात हमको आना चाहिए। और यहाँ ड्राइविंग फोर्स क्या है, वहाँ ड्राइविंग फोर्स इलेक्ट्रोलिटिक सेल में ड्राइविंग फोर्स आपका इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल था, और यहाँ ड्राइविंग फोर्स क्या है, अगर यहाँ हम ड्राइविंग फोर्स की बात करेंगे, ड्राइविंग फोर्स है ना, ड्राइविंग फोर्स जो आगे प्रोसीजर को आगे बढ़ाएगा, यहाँ ड्राइविंग फोर्स है केमिकल रिएक्शन, यहाँ ड्राइविंग फोर्स क्या है, केमिकल रिएक्शन। ये बातें हो चुकी हैं।
फिर भी मैं बता रहा हूँ आपको ताकि फिर से आपका इंटरेस्ट डेवलप हो। तो 40 मिनट 50 मिनट एक घंटे का जो भी क्लास होगा, इस क्लास में पूरे नर्न्स्ट इक्वेशन को हम लोग ख़त्म करेंगे। एनी how एक बच्चा पढ़े 10 बच्चा पढ़े, उससे हमको फ़र्क नहीं पड़ता है। मेरा मोटिव है कि ये बातें आपको समझ में आनी चाहिए। तो ये मैंने आपको बताया ड्राइविंग फोर्स है केमिकल रिएक्शन। अब थोड़ा सा मैं बात करूँगा, बात करूँगा मैं पहले ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का, फिर मैं बात करूँगा रिड्यूसिंग पोटेंशियल का। अगर आप इलेक्ट्रोलिटिक इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ को आपने देखा होगा तो वहाँ आपने ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, रिड्यूसिंग पोटेंशियल के ऑर्डर को मैंने आपको बताया है। अगर हम जिंक या कॉपर को कंपेयर करते हैं आपस में, आप देख लीजिए जिंक और कॉपर को आपस में कंपेयर करेंगे तो जिंक की टेंडेंसी होती है ऑक्सीडाइज करने की और कॉपर की टेंडेंसी होती है रिड्यूस करने की। तो अगर जिंक और कॉपर के इलेक्ट्रोड हम यूज़ करेंगे तो जिंक की टेंडेंसी होगी ऑक्सीडाइज करने की और कॉपर की टेंडेंसी होगी रिड्यूस करने की। इसको समझते हैं हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक कंटेनर लेते हैं, है ना। हम लोग पहले क्या पढ़ने जा रहे हैं, सबसे पहले हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ऑक्सीडेशन हाफ। ऑक्सीडेशन हाफ आधा आधा पढ़ेंगे, फिर दोनों को मिला के हम एक सेल का फॉर्मेशन करेंगे। ऑक्सीडेशन हाफ पढ़ रहे हैं हम लोग, एक कंटेनर लेंगे, इस तरह से हमने एक कंटेनर लिया, इस कंटेनर के अंदर पहले हमने एक पानी डाले, ये वाटर है, और इस वाटर के अंदर हमने क्या डाला, Z N S O four, जो किस फॉर्म में है, एक्वस फॉर्म में है। अब आपको एक बात समझ में आनी चाहिए, बढ़िया से क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए कि जिंक सल्फेट को जैसे पानी में डालेंगे, ये Z N S O four को जैसे पानी में डालोगे बेटा, आपका बन जाएगा जेड एन प्लस एक्वस और आपका बन जाएगा S O four minus aqueous. अगर जेड एन एस ओ फोर का कितना एटम रहेगा, कितना मॉलिक्यूल रहेगा, टू मॉलिक्यूल, तो जिंक के टू मॉलिक्यूल आयन के बनेंगे, सल्फेट के टू मॉलिक्यूल बनेंगे। ये अगर आपके फोर रहेंगे तो ये भी फोर है, ये भी फोर है। अगर ये वन मोल है तो ये भी वन मोल होगा, ये भी वन मोल होगा। ये आपको बात अच्छी तरह से आता है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर जिंक की एक रॉड को डालेंगे। This is the zinc rod. इसमें मैंने एक डिप किया किसको, जिंक रॉड को। इस जिंक रॉड को इसके अंदर क्या किया, डिप किया। अब हमने बताया कि जिंक को अगर हम कॉपर से कंपेयर करेंगे, आपको ने इलेक्ट्रोलिटिक सीरीज़ देखी है, देखी है कि नहीं देखी है? तो जब इलेक्ट्रोलिटिक सीरीज़ देखी है, मैंने याद भी कराया है, पिछला मेरा लेक्चर भी होगा, आप जाके वहाँ से देख सकते हो, हमने हटाया नहीं उसको। तो अगर आप देखोगे तो आप देखोगे जिंक और कॉपर को कंपेयर करेंगे तो जिंक की टेंडेंसी ऑक्सीडाइज करने की और कॉपर की टेंडेंसी है रिड्यूस करने की, और जिसकी टेंडेंसी होती है ऑक्सीडाइज करने की उसके लिए हम ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल का यूज़ करते हैं, और जिसकी टेंडेंसी होती है रिड्यूस करने की उसके लिए हम रिड्यूसिंग पोटेंशियल का टर्म क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। तो हम लोग देखते हैं यहाँ जिंक की टेंडेंसी ऑक्सीडाइज करने की, जो जिंक का इलेक्ट्रोड है इसकी टेंडेंसी ऑक्सीडाइज करने की, और ऑक्सीडेशन में होता क्या है, ऑक्सीडेशन में इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है, ये बात आपको अच्छी तरह से पता है। तो जिंक इलेक्ट्रोड जिंक इलेक्ट्रोड के जिंक एटम, बात को ध्यान से समझिएगा, जिंक इलेक्ट्रोड के जिंक एटम अपने दो इलेक्ट्रॉन को इस इलेक्ट्रोड के ऊपर छोड़ के सॉल्यूशन के अंदर जेड एन प्लस टू के फॉर्म में चले जाएँगे। बात को समझिए, मैंने क्या कहा कि जिंक की टेंडेंसी है ऑक्सीडाइज होने की, तो ये जो इलेक्ट्रोड है जिंक का, ये जिंक के इलेक्ट्रोड के एटम अपने आप को, अपने इलेक्ट्रॉन को इस जिंक के सरफेस पे छोड़ के सॉल्यूशन के अंदर जेड एन प्लस टू के फॉर्म में चले जाएँगे। इस तरह से ये पहला एटम करेगा, लेकिन दूसरा एटम इतने तेजी से नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि जब दूसरा एटम अपने इलेक्ट्रॉन को यहाँ देने जा रहा होगा सरफेस पे, तो पहले से प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, अपोज करेंगे। लेकिन फिर भी जिंक की टेंडेंसी है ऑक्सीडाइज करने की, तो जिंक का दूसरा एटम भी चला जाएगा। इस तरह से जब तीसरा एटम जाएगा तो दूसरे के कंपेयर में बहुत धीरे से जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके दो, दो चार, चार नेगेटिव, फोर नेगेटिव आयंस इसका क्या करेंगे, अपोज करेंगे। इस तरह से तीसरा चौथा जाएगा, फोर्थ जाएगा। इस तरह से हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग देखेंगे सॉल्यूशन के अंदर, हम लोग देखेंगे in the solution, in the solution Z N plus two increase करेगा, मतलब पॉजिटिव आयन क्या करने वाला है, इंक्रीज करेगा। और एक ऐसा समय आएगा कि अब फर्दर जिंक एटम इलेक्ट्रोड के आयोनाइज होके पानी में नहीं जाने पाएँगे, क्योंकि इलेक्ट्रोड के ऊपर इतना नेगेटिव चार्ज आ गया है कि वो पूरी तरह से उसका विरोध में उतर गया है, अपोज में उतर गया है कि अब इलेक्ट्रॉन छोड़ोगे तो रिपल्सन बहुत ज़्यादा होगा और इस कंडीशन में एक इक्विलिब्रियम जैसा डेवलप होगा। और उस इक्विलिब्रियम में क्या होगा कि जो इलेक्ट्रोड है उस इलेक्ट्रोड पे आपका नेगेटिव चार्ज, सॉल्यूशन में पॉजिटिव चार्ज, तो दो अपोजिट चार्ज के बीच में एक पोटेंशियल डेवलप होगा और इस पोटेंशियल डिफरेंस को हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहते हैं। The potential difference between electrode and solution is called electrode potential. इसको आपने पिछले साल इलेवेंथ क्लास रेडॉक्स रिएक्शन में पढ़ रखा है, वहीं से मैं स्टार्ट कर रहा हूं। तब अब ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। तो हो गया, होगा क्या इक्विलिब्रियम में, ये जिंक जो है, ये कहाँ का जिंक है, इलेक्ट्रोड का, इलेक्ट्रोड का जिंक सॉल्यूशन में क्या कर रहा है, जेड एन प्लस टू में जा रहा है और दो इलेक्ट्रॉन कहाँ दे रहा है, दो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोड पे दे रहा है। तो इलेक्ट्रोड पे कैसा चार्ज आ रहा है, नेगेटिव चार्ज आ रहा है। और जिस इलेक्ट्रोड की टेंडेंसी होती है ऑक्सीडाइज करने की, और जब सेल में हम बात करेंगे तो उसको एनोड का नाम देंगे।
किसका नाम देंगे? एनोड का नाम देंगे, क्योंकि एनोड पे हमेशा होता क्या है, एनोड पे हमेशा ही ऑक्सीडेशन होता है। तो ये बात आपको अच्छी तरह से समझ में आनी चाहिए। बट इलेक्ट्रॉन इतने बढ़ते जाएंगे कि ये जेड एन प्लस टू आपका फॉर्मेशन करना बंद हो जाएगा और ये रिएक्शन आपका इक्विलिब्रियम अटेन कर लेगा, कुछ इस कंडीशन में आ जाएगा। बट हम आपको पता है कि सॉल्यूशन और इलेक्ट्रोड के बीच में एक अपोजिट चार्ज की वजह से एक इलेक्ट्रोड पोटेंशियल डेवलप होगा और इस पोटेंशियल को हम ई कहते हैं, ई कहते हैं, ई मतलब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और इस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को अब हम लोग एक और नाम से जानेंगे जिसको हम लोग कहते हैं ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, जिसको हम ओपी कहते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ओपी कहते हैं। तो E Z N oblique Z N plus two, E Z N oblique Z N plus two, and this is the electrode potential, this is the oxidizing potential, this is the OP because tendency of zinc is oxidizable. इतनी बात आपको समझ में आई? बताओ भाई कमेंट बॉक्स में लिख के हाँ या ना में कि सर ये समझ में आ रहा है या समझ में नहीं आ रहा। पूरी बात मैंने अभी आपको बताया, इस पे निगेटिव चार्ज कैसे आया ये भी हमने बताया। सॉल्यूशन के अंदर जेड एन प्लस टू बढ़ता जाएगा सल्फेट के कंपेयर में, तो सॉल्यूशन के अंदर पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रोड के ऊपर नेगेटिव चार्ज, तो दोनों के बीच में एक अपोजिट चार्ज डेवलप हो जाएगा, तो जिसकी वजह से ये सारी बातें हो, होंगी। होपफुली आपको ये बात समझ में आई होगी। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट, इसको मैं मिटाता हूँ। ये बात आपको ऑक्सीडाइजेशन हाफ, ऑक्सीडाइजेशन पोटेंशियल आपको पता होना चाहिए। अब हम रिडक्शन हाफ देखेंगे। इसको मैं मिटाता हूँ यहाँ से पूरा कंप्लीट। रिडक्शन हाफ जानने से पहले एक बात मैं आपको बताऊंगा जिसको कहते हैं standard electrode potential. It's nothing, आपने पढ़ा है, आपने पढ़ा है रेडॉक्स में भाई, ऐसा थोड़ी ना कि हम एक नई बात बता रहे हैं। स्टैंडर्ड जब भी बात करते हैं कहीं भी, जब हम स्टैंडर्ड बात करते हैं, standard electrode potential, standard electrode potential, तो standard electrode potential, standard oxidizing potential, standard oxidizing potential, S O P, standard oxidizing potential. तो स्टैंडर्ड कुछ होता नहीं भाई, जैसे आइडल कुछ नहीं होता है वैसे स्टैंडर्ड भी नहीं कुछ होता है। और केमिस्ट्री में स्टैंडर्ड आइडल का मतलब होता है कंडीशंस। तो यहाँ कंडीशन हम स्टैंडर्ड प्रोवाइड कर रहे हैं। क्या कंडीशन प्रोवाइड कर रहे हैं आप बताइए, आप कमेंट बॉक्स में लिख लिख के कंडीशन बताओ बेटा। कंडीशन क्या है? कंडीशन है वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसमें आपको कुछ काम नहीं करना है। क्यों? क्योंकि भैया ये तो आइसोबारिक कंडीशन तो हर जगह मेंटेन है भाई, जहाँ पढ़ रहे हो, जहाँ पढ़ा रहे हैं, जहाँ लेबोरेटरी है, आइसोबारिक वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। बट टेम्परेचर के लिए आपको 25 डिग्री सी, और चाहो तो इसको केल्विन भी लिख सकते हो, 273 ऐड करोगे तो 298 केल्विन टेम्परेचर ये फिक्स होना चाहिए। तो इसके लिए लेबोरेटरी में आपको एयर कंडीशनर लगाने की क्या पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये कंडीशन मेंटेन कर रहे हो। और जो सोल्यूशन लिया है आपका, सोल्यूशन है, उसकी मोलरिटी कितनी होनी चाहिए, उसकी मोलरिटी होनी चाहिए वन मोलर। ऐसे कंडीशन में जो भी आपने पढ़ा है, मतलब Z N S O four one molar, temperature 25 degree C, pressure one atmospheric, उस समय जो पोटेंशियल होगा उसको कहते हैं हम लोग क्या, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। इसको कहते हैं स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और अगर हम ऑक्सीडेशन के टर्म में लिखेंगे तो E naught Z N oblique Z N plus two, उसको ई नॉट, ई पे आप जीरो लगाओगे, ओ लगाओगे, इसको हम लोग क्या कहते हैं, स्टैंडर्ड ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल। अब स्टैंडर्ड ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल के टर्म में अगर हम ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल को रिप्रेजेंट करते हैं तो उसी रिप्रेजेंटेशन को नर्स इक्वेशन के नाम से जाना जाता है। मतलब ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल को स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के रिस्पेक्ट में रिप्रेजेंट करने को नर्स इक्वेशन कहते हैं। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं देख लीजिए आप, E Z N oblique Z N plus two, this is the oxidising potential, is equal to E naught Z N oblique Z N plus two minus R T, R आपका gas constant, T temperature constant, upon N F, N means number of electron transfer. देख रहे होगे दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, एफ मतलब फैराडे चार्ज है आपका, one farad two farad, L N K C कर लो या एल एन क्यू कर लो, रिएक्शन क्यूसेंट कर लेते हैं, अभी क्यू कर लेते हैं हम लोग। क्यू है क्या, कैसे फाइंड करेंगे देख लो आप। आपका हुआ है जेड एन से क्या हुआ है बेटा, जेड एन से हुआ है Z N plus two and two electron, ये बात तो आपको अच्छी तरह से पता है। अगर हम क्यू की वैल्यू फाइंड करेंगे, रिएक्शन क्यूसेंट फाइंड करेंगे तो Z N plus two active mass upon Z N. अब आपको याद करिए, जब आपने आयनिक इक्विलिब्रियम पढ़ा होगा तो आयनिक इक्विलिब्रियम में जो लोग आयनाइज नहीं होते उनकी वैल्यू यूनिटी हो जाती है। तो इस तरह से जेड एन की वैल्यू वन हो जाएगी, इसी को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे। और एक बात रिप्रेजेंट करिए, देखिए E Z N oblique Z N plus two equal to E plus Z N oblique Z N plus two minus R T upon N F L N L N Z N plus two, क्योंकि अपॉन तो जाएगा लेकिन अपॉन उसकी वैल्यू वन हो गई है। एल एन है क्या? एल एन है नेचुरल लॉग। यहां मैं लिख दे रहा हूं, एल एन का मतलब होता है 2.303 log L N X equal to 2.303 log x. ये मैथमेटिक्स वाले अच्छे से समझते होंगे और नहीं भी समझते होंगे तो केमिस्ट्री में इतनी बात आपको पता होनी चाहिए। Natural log L N X equal to 2.303 log x. Log की टेंशन मत लो, चैप्टर खत्म होते मैं लॉग ही बताऊंगा, तभी आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाओगे इससे रिलेटेड, अदरवाइज न्यूमेरिकल नहीं सॉल्व होगा। ये चैप्टर खत्म होते ही लॉग बताऊंगा और चैप्टर आपका केमिकल काइनेटिक्स जब पढ़ाऊंगा उसमें भी लॉग एंटी लॉग के बारे में बहुत सारी बातें हैं, तो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। होपफुली यहाँ तक समझ में आया। कमेंट बॉक्स में आप लिख के हाँ या ना जरूर बताएं। ये बात आपको समझ में आई। अब यहाँ क्या करना, वही बातें पुट करनी है। तो आपका क्या हो जाएगा, देखिए E Z N oblique Z N plus two equal to E naught Z N oblique Z N plus two minus two point three zero three R T upon N F log Z N plus two, and this is the Nernst equation. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नर्न्स्ट इक्वेशन के नाम से जानते हैं। ध्यान से देख लो, E Z N oblique Z N plus two equal to E plus Z N oblique Z N plus two minus two point three zero three R T upon N N F log Z N plus two. ये आपको समझ में आ गया होगा। अब एक बात हम यहाँ ध्यान से देते हैं, नीचे इसको रहने देते हैं, ऊपर की हम कुछ बातें आपको क्या करते हैं, मिटाते हैं। आप इसको नोट कर लीजिएगा, मैं लेक्चर को डिलीट नहीं करूंगा, ये लेक्चर मेरा यूट्यूब चैनल पर रहेगा। जो छूटा है आप पीछे से नोट्स को क्या कर सकते हो, देख सकते हो। उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम हो आप हमसे फ़ोन करके पूछ भी सकते हो। अब देखिए क्या है आपका, यहाँ ये वैल्यू फिक्स है, ये वैल्यू फिक्स है, ये वैल्यू फिक्स है, और एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर। आप ध्यान से देखेंगे तो दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। मतलब हम लोग अगर ऐसे लिखते हैं E Z N oblique Z N plus two equal to E naught Z N oblique Z N plus two, अब ये two point three zero three R T N मतलब और F log Z N plus two, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये पूरी की पूरी वैल्यू यहाँ से यहाँ तक कांस्टेंट है। अब अगर आप इसको कैलकुलेट करते हो, कर सकते हो आप, इसकी वैल्यू रखो गैस कांस्टेंट, स्टैंडर्ड टेम्परेचर रखिए 298 केल्विन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर लिखिए 2। अगर इसको आप पुट करते हो तो इसको पुट करने के बाद आपको एक वैल्यू मिलेगी, देखिए क्या मिलेगा, E Z N oblique Z N plus two equal to E naught Z N Z N plus two minus zero point zero five nine one upon F log Z N plus two. ये सबके लिए नहीं होगा, ये वैल्यू केवल और केवल किसके लिए होगी, ये वैल्यू केवल और केवल जिंक के लिए होगी, क्योंकि अगर यहाँ टू है तभी ये वैल्यू आ रही है, अगर वन होगा तो कुछ और वैल्यू आएगी, थ्री होगा कुछ और वैल्यू आएगी। तो ये सारी बातें आपको पता होना चाहिए। तो एक बार आप इसको क्या कर सकते हो, नोट कर सकते हो, नोट करिए इसको। तो ये ऑक्सीडेशन हाफ आपको होपफुली समझ में आ गया होगा। आप चैट बॉक्स में बेटा हमको बता सकते हो आपको समझ में आया या नहीं समझ में आया। सारी बातें एक बार मैं दोबारा बता दे रहा हूँ, केवल पता नहीं क्या सोच के बता दे रहा हूँ, बट आप इसको ध्यान से देख लीजिए। अब इस ऑक्सीडेशन हाफ के बाद एक बार हम किसकी तरफ बढ़ेंगे, फिर से हम लोग जाएंगे रिडक्शन हाफ की तरफ। तो रिडक्शन हाफ में उतना समय नहीं लूँगा, बहुत कम समय लूँगा और आपको मैं बताऊँगा। देख लीजिए, अगर हम रिडक्शन हाफ को देखेंगे, रिडक्शन हाफ, रिडक्शन हाफ मतलब हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, रिड्यूसिंग पोटेंशियल। रिड्यूसिंग पोटेंशियल आप ध्यान से देखिएगा, अभी अभी देख लीजिए कॉपी को पलट के, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जिंक की टेंडेंसी है ऑक्सीडाइज करने की और कॉपर की टेंडेंसी है रिड्यूस करने की, और रिडक्शन में इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट होता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। तो हमने क्या किया है, अभी यहाँ भी हमने क्या लिया, एक कंटेनर ही लिया है। इस कंटेनर में भी हमने फिर से क्या डाला है बेटा, फिर से हमने Z N S O four डाला है किसके अंदर, सॉरी जेड एन नहीं, सी यू एस ओ फोर डाला है एक्वस पानी के अंदर। मतलब अगर हम पानी के अंदर सी यू एस ओ फोर को डालेंगे एक्वस, तो ये आपका प्रोड्यूस करेगा C U plus two aqueous N S O four minus two aqueous. ये बात आपको पता होना चाहिए, अच्छे से पता होना चाहिए। अब हो क्या रहा है, इसमें मैंने कॉपर के रॉड को डाला है, आप बढ़िया से समझिएगा, इसमें मैंने कॉपर को कॉपर के रॉड को डाला है। अब ये जो कॉपर आयन है इसकी टेंडेंसी है रिड्यूस होने की, तो रिड्यूस होने के लिए इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो इलेक्ट्रॉन तो कहीं दिख नहीं रहा है, दिख रहा है कहीं इलेक्ट्रॉन? नहीं दिख रहा है। तो ये क्या करेगा, ये करेगा क्या कि जो कॉपर इलेक्ट्रोड है, ध्यान समझिएगा, जो कॉपर इलेक्ट्रोड है उस इलेक्ट्रोड के सरफेस के इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा और सरफेस के इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके इलेक्ट्रोड के ऊपर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। मतलब ये आपका ये जो कॉपर आयन है इसके अंदर बेटा सी यू प्लस टू, इसके ऊपर के इलेक्ट्रॉन को, दो इलेक्ट्रॉन को लेगा तो टू पॉजिटिव चार्ज, फिर दूसरा कॉपर आपका क्या कर रहा है, दूसरा सी you plus ले रहा है दो इलेक्ट्रॉन को, तो अगेन टू प्लस चार्ज। तीसरा ले रहा है तो आपका क्या होगा, अगेन प्लस टू चार्ज। चौथा लेगा तो क्या होगा आपका, अगेन प्लस टू चार्ज। इस तरह से सारे कॉपर आयंस आपके सरफेस के इलेक्ट्रॉन को लेके सरफेस पे, कॉपर के सरफेस पे कैसा चार्ज डेवलप करेंगे, कॉपर के सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सॉल्यूशन के अंदर का कॉपर आयन इलेक्ट्रोड के ऊपर डिपॉजिट हो जा रहा है, तो इलेक्ट्रोड पे कैसा चार्ज आ रहा है, इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। इलेक्ट्रोड पे ये positive charge C U plus ion के इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से नहीं आ रहा है, इलेक्ट्रोड पे ये charge C U plus two electrode ये क्या कर रहा है, रिड्यूस हो रहा है ना आपका, तो ये क्या कर रहा है देख लीजिए, सी you plus two कहाँ का, सॉल्यूशन का, इस सॉल्यूशन का सी you plus two electrode के दो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन किसके हैं, इलेक्ट्रोड के, इलेक्ट्रोड के दो इलेक्ट्रॉन को ले रहा है और सी यू में कन्वर्ट हो जा रहा है, और इस प्रोसेस को हम रिडक्शन कहते हैं। तो सरफेस के दो इलेक्ट्रॉन को लेगा तो इलेक्ट्रोड पे कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, आएगा। अब सॉल्यूशन के अंदर सी you plus two चला जाएगा तो सॉल्यूशन के अंदर एस ओ फोर का नंबर ज़्यादा था, ज़्यादा था या कम था, लेकिन अगर सी you plus two आपके इलेक्ट्रोड पे डिपॉजिट हो गया तो इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव चार्ज और सॉल्यूशन में कैसा चार्ज हो जाएगा, S O four minus two की वजह से नेगेटिव चार्ज। तो यहाँ इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव, सॉल्यूशन में नेगेटिव, वहाँ इलेक्ट्रोड पे नेगेटिव, सॉल्यूशन में पॉजिटिव। तो एक अपोजिट चार्ज डेवलप हुआ और इस अपोजिट चार्ज के डेवलप होने से एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा और इस पोटेंशियल डिफरेंस को हम लोग reduction potential E C U plus C U कहते हैं, जिसको आर पी कहते हैं। और यहाँ भी एक इक्विलिब्रियम जैसी कंडीशन होगी, ऐसा नहीं कि सारे के सारे चले जाएँगे चले जाएँगे। अपोज तो यहाँ भी होगा, one two positive charge then two positive charge, तो पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज में रिपल्सन होगा, तो यहाँ भी अपोज होगा, एक इक्विलिब्रियम डेवलप होगा। और जब इक्विलिब्रियम डेवलप होगा तो हम इस तरह से कुछ लिख सकते हैं, C U plus two, two electron give C U. और अगर हम इसका, अगर हम इसका रिएक्शन क्यूशेंट या इक्विलिब्रियम फाइंड करेंगे, क्यू फाइंड करेंगे, तो क्या होगा, C U upon C U plus two हो जाएगा। और इस सी यू की वैल्यू यूनिटी होती है, क्योंकि ये डिसोसिएशन में नहीं गया आयनिक, आयनिक इक्विलिब्रियम में आपने पढ़ा है क्लास इलेवेंथ में, तो आपका Q equal to one upon C U plus two, ये आपको समझ में आना चाहिए।
अब अगर हम पूरा का पूरा यही कंडीशन स्टैंडर्ड कर देते हैं, यही पूरा का पूरा कंडीशन क्या करने वाला है, स्टैंडर्ड करने वाला है। मतलब करना क्या है मुझको, करना ये है मुझको कि ये जो मुझको सोल्यूशन लेना है वो सोल्यूशन की मोलरिटी वन मोलर कर देना है। टेम्परेचर मुझको कितना रखना है, 298 केल्विन रखना है, 25 डिग्री सी रखना है, और प्रेशर वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर रखना है। उस कंडीशन में आपका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होगा E naught C U plus C U plus two से सी यू होगा, जिसको कहते हैं standard, standard R P, standard reducing potential. और अगर हम इसी बात को रिप्रेजेंट करते हैं एक इक्वेशन में, तो उस इक्वेशन को हम लोग क्या कहते हैं, उस इक्वेशन को हम लोग कहते हैं नर्स इक्वेशन कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, नर्स इक्वेशन कहते हैं। तो नर्स इक्वेशन को रिप्रेजेंट करने का तरीका ध्यान से देख लीजिए। यहाँ आपको पता है C U plus two, two electron, ये सी यू कहाँ का है, सोल्यूशन के अंदर का। इलेक्ट्रॉन कहाँ है, इलेक्ट्रोड के ऊपर का। कन्वर्ट किस पे हो रहा है, सी यू किस पे जा रहा है, अब डिपॉजिट हो रहा है इलेक्ट्रोड पे। तो कॉपर का इलेक्ट्रोड मोटा होगा, जिंक का इलेक्ट्रोड पतला होगा। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है गैल्वेनिक सेल का। आप देख लीजिए, इक्विलिब्रियम में लिख देते हैं भाई, रिवर्सिबल प्रोसेस है। अब देख लीजिए इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका होगा E C U plus two oblique C U is equal to E naught C U plus two C U minus R T N F L N Q. अब क्यू की जगह हम क्या फाइंड कर सकते हैं, अभी आपने बताया Q equal to active mass C U upon active mass C U plus two. और आयनिक इक्विलिब्रियम में जो लोग आयनाइज नहीं होते उनकी वैल्यू वन मान ली जाती है, यूनिटी। ये बात पता है ना, पता है ना बेटा? तो ये बात पता है तो इसको अप्लाई करने में क्या जाता है, करते हैं। देख लीजिए, लिखते हैं E C U plus two oblique C U equal to E naught C U plus two C U minus R T upon N F L N one upon C U plus two. मैं फिर से यहाँ लिख दे रहा हूँ, आपको पता है L N X equal to two point three zero three log X. This is the natural log L N X equal to two point three zero three log X. Identity आपको पता होनी चाहिए।
हंड्रेड परसेंट आपको आनी चाहिए ये बात, तो आ गई होगी। अब यहाँ हम लोग रख देते हैं, हम लोग रखेंगे E C U plus two oblique C U minus equal to E naught C U plus two C U minus two point three zero three R T upon N F log one upon C U plus two. अब वही काम फिर से करना है, आर की वैल्यू रखनी है गैस कांस्टेंट, टेम्परेचर 298 केल्विन रखना है, इलेक्ट्रॉन कितना ट्रांसफर हो रहा है बताओ चैट बॉक्स में, कितना इलेक्ट्रॉन, नीचे लिखिए टू इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, हंड्रेड परसेंट मिला ना, दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर और यहाँ टू हो जाएगा, सबके केस में नहीं होगा। तो अगर 2.303 आर की वैल्यू, टी की वैल्यू, एन की वैल्यू रखेंगे, सॉल्व करेंगे, क्योंकि ए भी कांस्टेंट, ए भी कांस्टेंट, ए भी कांस्टेंट और हर एक रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर भी कांस्टेंट ही रहता है। तो इलेक्ट्रॉन कितने ट्रांसफर हो रहे हैं, टू इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं। तो यहाँ एक इक्वेशन बन जाएगा जिसको क्या कहेंगे, E C U plus two oblique C U equal to E naught C U plus two C U minus zero point zero five nine one upon F log one upon C U plus two. ये आपका क्या है, ये आपका है नर्न्स्ट इक्वेशन है। तो नर्न्स्ट इक्वेशन ये, this is the Nernst equation, but अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा कॉपर और जिंक के केस में ये चीज़ें होती हैं कि कॉपर और जिंक के केस में दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। समझ में आया? नोट करो। तो आप बताओ बेटा, ये यहाँ तक मैंने बताया था, तीस मिनट मैंने आपको फिर से रिवाइज़ किया, कोई बात नहीं, बट आपको समझ में आया या नहीं आया? आप चैट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि यहाँ तक की बातें समझ में आई या नहीं आई। यहाँ तक बातें समझ गए हैं तो आगे अब हम लोग पढ़ेंगे, आगे हम लोग समझेंगे, आगे हम लोग समझेंगे। आगे समझना बहुत आसान है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, है ना, कोई भी बहुत इतनी बड़ी बात नहीं बताई है। अब हमको पता है कि मैंने ऑक्सीडेशन हाफ बताया, अब हमको पता है कि हमने रिडक्शन हाफ बताया, अब उसी हाफ को हमको क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है एक सेल में, और उसी सेल को हम लोग क्या कहते हैं, गैल्वेनिक सेल। अब देख लीजिए, आप इसको बनाइए, ये कंटेनर जो लिया था उसी कंटेनर को बनाइए, ये कंटेनर वन और ये कंटेनर टू। इसको बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है, है ना, बहुत ध्यान से समझने की। वैसे तो मैंने एक बार बताया, फिर भी अगर आप एक बार और समझेंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब आपने क्या लिया था, एक जो सोल्यूशन लिया था ये आपने लिया था aqueous Z N S O four, और इसमें क्या लिखा था आपने, aqueous C U S O four, ये लिया था आपने। आपने देखा था कि इसके अंदर हमने क्या डाला, एक जिंक का रॉड डाला इस तरह से, और आपने देखा कि हमने इसके ऊपर इसके अंदर एक कॉपर का रॉड डाला।
और आपने क्या देखा बेटा, जो पिछला देखा oxidation half and reduction half, zinc की टेंडेंसी कॉपर के रिस्पेक्ट में ऑक्सीडाइज होने की होती है और कॉपर की टेंडेंसी जिंक के रिस्पेक्ट में रिड्यूस होने की होती है। तो आपने देखा कि ये जो आपके सरफेस के जिंक थे वो सोल्यूशन के अंदर आ गए, अपने इलेक्ट्रॉन को सरफेस पे छोड़ दिए और वो कहाँ आ जा रहे हैं, सोल्यूशन के अंदर आ रहे हैं। तो सोल्यूशन के अंदर जेड एन प्लस टू आपका ज़्यादा है तो ज़्यादा बनाता हूँ, सोल्यूशन के अंदर जेड एन प्लस टू ज़्यादा है और सल्फेट का, का अमाउंट क्या है आपका कम है। ये बात आपको पता होना चाहिए। और इसी तरह से क्या हो रहा है, ये जो सोल्यूशन के अंदर सी you plus two है वो सरफेस के कॉपर के सरफेस के इलेक्ट्रॉन को ले रहे हैं और सरफेस पे कैसा चार्ज आ रहा है, सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज आ जा रहा है। इस तरह से आपने इसको देखा। और सॉल्यूशन के अंदर जब इस सॉल्यूशन के अंदर के कॉपर प्लस सरफेस पे डिपॉजिट हो जा रहे होंगे तो सरफेस थोड़ा सा मोटा हो जा रहा होगा, तो इस सरफेस को हमने थोड़ा सा क्या कर दिया, थिक कर दिया है और आपका जिंक का जो सरफेस होगा थोड़ा सा इसके कंपेयर में थिन हो जाएगा। ये बात आपको अच्छी तरह से क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। और जब सोल्यूशन का सी you plus two इस इलेक्ट्रोड पे सी यू होके डिपॉजिट हो जा रहा है, रिड्यूस हो जा रहा है, तो सोल्यूशन के अंदर एस ओ फोर का नंबर ज़्यादा होगा, एस ओ फोर का नंबर ज़्यादा होगा, एस ओ फोर माइनस का नंबर ज़्यादा होगा, निगेटिव का नंबर ज़्यादा होगा, होगा। अब आप क्या करिए, इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर दीजिए। तो मैंने भी इस दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया। अब आपको पता है कि अगर हम इन दोनों को कनेक्ट करेंगे एक मेटेलिक वायर से, मेटेलिक वायर तो metal is very good conductor of electricity. तो ये आपको पता है करंट कैसे जनरेट होगा, देख लीजिए chemical reaction is going on. यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ ये हो रहा है कि यहाँ जो सरफेस के जिंक है, ये जो सरफेस का जिंक है, ये क्या कर रहा है आपका, सरफेस के जिंक अपने इलेक्ट्रॉन को छोड़ के सोल्यूशन के अंदर Z N plus two two electron के फॉर्म में आ जा रहे हैं। ये कहाँ का है, सरफेस का है। ये किसके अंदर जा रहा है, सोल्यूशन के अंदर जा रहा है। तो सोल्यूशन के अंदर जेड एन प्लस टू बढ़ रहा है और इलेक्ट्रोड पे आपका नेगेटिव बढ़ रहा है। तो जिस इलेक्ट्रोड पे ऑक्सीडेशन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एनोड कहते हैं। तो जिंक का इलेक्ट्रोड क्या कहलाएगा, एनोड कहलाएगा, याद नहीं करना है। और जो एनोड पे इलेक्ट्रॉन क्या है आपका, इलेक्ट्रॉन एक्सेस में है, ये बात पता होना चाहिए आपको। अब यहाँ पे देख लीजिए क्या है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप देख लीजिए यहाँ पे हो क्या रहा है, सरफेस के इस सोल्यूशन के, सोल्यूशन के कॉपर आयंस, ये सोल्यूशन के कॉपर आयन सरफेस के इलेक्ट्रॉन को, कहाँ के इलेक्ट्रॉन के, सरफेस के इलेक्ट्रॉन को लेके इलेक्ट्रोड पे कॉपर क्या हो जा रहा है आपका, डिपॉजिट हो जा रहा है।
तो सॉल्यूशन के अंदर इन द सॉल्यूशन, आप पहले इलेक्ट्रोड को देखिए, इलेक्ट्रोड पे इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है कि नहीं बताइए, क्योंकि इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रॉन को तो ले रहा है ना आपका सॉल्यूशन के अंदर कॉपर आयन, तो इलेक्ट्रोड पे इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंटी होगी कि नहीं होगी? अगर इलेक्ट्रोड पे, इस इलेक्ट्रोड पे इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी है और इस इलेक्ट्रोड पे रिडक्शन हो रहा है, कॉपर के इलेक्ट्रोड पे रिडक्शन हो रहा है, तो इसको क्या कहते हैं? इसको कैथोड कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? कैथोड कहते हैं। और इसको हम लोग क्या कहते हैं? एनोड कहते हैं। अब देख लीजिए इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ फ्लो होगा, इसको बताइए कहाँ से कहाँ फ्लो होगा। इलेक्ट्रॉन इससे इस पे जाएगा, मतलब पहले हाफ से दूसरे हाफ में जाएगा। Electron can flow from anode to cathode. तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जाएगा? इलेक्ट्रोड जाएगा, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा। इलेक्ट्रॉन का अगर हम डायरेक्शन देखेंगे तो एनोड से कहाँ होगा? कैथोड पे होगा। अब कहीं भी सर्किट जैसा बनना शुरू हो गया है, आप ध्यान से देखेंगे तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होना स्टार्ट हो गया है। और जब इलेक्ट्रॉन का फ्लो होना स्टार्ट होता है तो करंट जनरेट होता है। केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में केमिकल पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज कर रही है, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज कर रही है। सर्किट में करंट जैसा बनने लगा है। अगर हम देखेंगे इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसा है तो हम कह सकते हैं कि करंट जनरेट हो गया है। करंट का डायरेक्शन क्या होगा बेटा? कैथोड से कहाँ होगा? एनोड की तरफ होगा। मतलब अगर हम इस वायर को हटा के या इसी वायर में एक छोटा सा ऐसे समझने के लिए एक बल्ब लगा देते हैं तो यहाँ से यहाँ से करंट जाएगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएगा और ये बल्ब क्या करेगा आपका? ग्लो करेगा। और बल्ब ग्लो करेगा तो क्या हो रहा है? केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। इसी को गैल्वेनिक सेल कहते हैं। This is called galvanic cell. Hopefully समझ में आया होगा। नोट करें उसको, नोट करो। अब ध्यान से देखिए, आप ये आपने नोट कर लिया होगा, है ना। अब आगे हम लोग देखते हैं, आगे देखिए आप, फिर से वही बात बनाता हूं मैं यहाँ आपको समझाने के लिए, छोटा सा, अब उतना टाइम नहीं लगने वाला है।
कुछ नेगेटिव जैसा बना देता हूँ, एनोड लिख देता हूँ, और आपको पता है एनोड किसका है, जिंक का है। और ये बना देता हूँ जिस पे पॉजिटिव चार्ज लिख देता हूँ, और ये सब समझ गए हो, कॉपर का है जिसको कैथोड कहते हैं। अब एक बात आपको बताऊँ मैं, आपको बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आपने गैल्वेनिक सेल में एक बात और पढ़ी होगी क्लास इलेवेंथ में, एक ने यू शेप का ट्यूब पढ़ा होगा जिसको हम लोग सॉल्ट ब्रिज कहते हैं, सॉल्ट ब्रिज समझा होगा। अभी हम उसको थोड़ा सा बताते हैं, यहाँ थोड़ा समय आ गया है बताने का। सोल्यूशन में जेड एन प्लस टू ज़्यादा है, ये बात पता है आपको, और सल्फेट आयन का नंबर कम है, और यहाँ सोल्यूशन में सल्फेट आयन का नंबर ज़्यादा है और कॉपर का नंबर कम है। अब आपको पता है कि इन दोनों को आपस में हमने जोड़ दिया है। यहाँ मैंने एक छोटा सा बल्ब लगाया, बल्ब ग्लो कर रहा है, करंट यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जा रहा है। ये सारी बातें हमने आपसे हो चुकी है। अब हो क्या रहा होगा, क्या ये लंबे समय तक प्रोसेस होगा? लंबे समय तक प्रोसेस को होने के लिए इस पूरे प्रोसेस को न्यूट्रल होना जरूरी है। मतलब सर्किट में ना कोई पॉजिटिव आयन बढ़े, ना सर्किट में कोई नेगेटिव आयन बढ़े। बट हो क्या रहा है, इसके अंदर सल्फेट आयन ज़्यादा है, इसके अंदर जिंक आयन ज़्यादा है। ये कहीं ना कहीं एक हिंड्रेंस डेवलप करना स्टार्ट कर देंगे। तो हिंड्रेंस डेवलप करना स्टार्ट कर देंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक यू शेप का ट्यूब लेंगे, ये यू शेप का ट्यूब लेंगे, ये यू शेप का ट्यूब होता है, और ये यू शेप के ट्यूब का एक इनर्ट, इनर्ट सबस्टेंस से मिलके बना होता है। इनर्ट सबस्टेंस जो आपके इसके हो-, अंदर होने वाले रिएक्शन में बिल्कुल भी पार्टिसिपेट ना करे। उसमें यहाँ हमने एक कॉटन प्लग लगाया, ये आपका क्या है, इसको कहते हैं कॉटन प्लग। और इसी यू शेप के ट्यूब को हम लोग क्या कहते हैं, सॉल्ट ब्रिज कहते हैं। क्या कहते हैं, सॉल्ट ब्रिज। और इसको उठा के इसी यू शेप में इसको ऐसे इसमें लगा देते हैं, इस तरह से इसको अंदर लगा देंगे, कॉटन प्लग है, ये सॉल्ट ब्रिज है। ये करेगा क्या, इस पूरे प्रोसेस को न्यूट्रल करके रखेगा। लास्ट ईयर आपने पढ़ा था कि ये पूरे प्रोसेस को न्यूट्रलाइज करेगा। कैसे, ये क्या करेगा, एक्स्ट्रा जिंक आयन इसके अंदर जाएंगे, एक्स्ट्रा सल्फेट आयन इसके अंदर जाएंगे, तो कहीं ना कहीं यहाँ आपका इसके अंदर जेड एन एस ओ फोर का फॉर्मेशन होगा। तो एक्स्ट्रा सल्फेट आयन इधर चले जाएंगे, एक्स्ट्रा जिंक आयन इधर चले जाएंगे और पूरे प्रोसेस को आसानी से होने देगा। इसी का यही फंक्शन होता है किसका, सॉल्ट ब्रिज का। ये आपको समझ में आ गया होगा, है ना। ये सॉल्ट ब्रिज है, इनर्ट मटेरियल का मिलके बना होता है, ऐसे मटेरियल का मिलके बना होता है जो रिएक्शन में कोई भी हिंड्रेंस डेवलप ना करे, रिएक्शन में कोई रुकावट का काम ना करे। अब एक बात आपने देखा, अगर हम ओवरऑल रिएक्शन की बात करेंगे, अगर हम कहते हैं tendency, tendency of reaction, tendency of reaction occur. Tendency of reaction occur का मतलब होता है रिएक्शन पोटेंशियल, रिएक्शन पोटेंशियल। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। Tendency of reaction occur is called reaction potential. Overall reaction का पोटेंशियल, ओवरऑल रिएक्शन, रिएक्शन का होना किस बात पे डिपेंड करेगा? रिएक्शन का होना इस बात पे डिपेंड करेगा ऑक्सीडेशन इन जिंक, जिसको हम कहते हैं ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल, प्लस, प्लस और reduction of copper, reduction of copper जिसको कहते हैं रिड्यूसिंग पोटेंशियल। तो टेंडेंसी ऑफ रिएक्शन अकर को हम लोग क्या कहते हैं? रिएक्शन पोटेंशियल। और रिएक्शन का होना इस बात पे डिपेंड करेगा कि zinc get oxidise and copper get reduce. Zinc में ऑक्सीडेशन, कॉपर में रिडक्शन। जिंक के एटम का आयोनाइज होना इलेक्ट्रोड के और कॉपर का सोल्यूशन का रिड्यूस होना, अगर ये प्रोसेस लगातार चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा तो रिएक्शन अकर होगा। और जब रिएक्शन अकर होगा, tendency of reaction occur is called reduction potential. Note करो इसको। अब ये बात आपने नोट कर लिया है तो इसको मैं मिटा देता हूँ, है ना। ये सब बातें हो गई, इसको नहीं मिटाऊंगा, ये आपको केवल समझने के लिए। अब आपको पता है tendency of reaction occur, tendency of reaction occur, इसको बेटा हम लोग कहते हैं रिएक्शन पोटेंशियल, रिडक्शन पोटेंशियल नहीं, रिएक्शन पोटेंशियल। और रिएक्शन कब होगा? जब जिंक ऑक्सीडाइज होगा और कॉपर रिड्यूस होगा, तभी ये आपका केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा। जब तक ये होता रहेगा बल्ब जलता रहेगा, जब होना बंद हो जाएगा बल्ब जलना बंद हो जाएगा। सिंपल सी बात है। जब आपके रिएक्शन का सारा पोटेंशियल खत्म हो जाएगा तो रिएक्शन होना बंद हो जाएगा। तो टेंडेंसी ऑफ रिएक्शन अकर को हम लोग क्या कहते हैं? रिएक्शन पोटेंशियल कहते हैं, रिएक्शन पोटेंशियल। और इसी रिएक्शन पोटेंशियल को एक और टर्म बुक में दिया गया है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जिसको ई एम एफ कहते हैं। टेंडेंसी ऑफ रिएक्शन अकर या रिएक्शन पोटेंशियल को ई एम एफ कहते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं, जो आपको ट्वेल्थ क्लास जो पढ़ रहे हो आप, ट्वेल्थ क्लास के इलेक्ट्रिसिटी में और बेटर तरीके से फिजिक्स का टीचर आपको बताएगा। बट हमको यहाँ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को हम लोग ई सेल कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? ई सेल। अब आपको मैंने बताया जो वैल्यू एनोड की वही वैल्यू कैथोड की, लेकिन एनोड की वैल्यू अगर पॉजिटिव में तो कैथोड की वैल्यू नेगेटिव में। बोथ आर अपोजिट प्रोसेस। तो अगर आपको यहाँ लिखना है ई सेल, क्या लिखना है? ई सेल। पहले इसको नोट करो एक मिनट।
ये आपका हो गया, हमने बताया tendency of reaction occur reaction potential, इसको इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इसको ईएमएफ कहते हैं और इसको ई सेल से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। ये बात आपको समझ में आया। अगर आपको इस सेल का पोटेंशियल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स फाइंड करना है तो सिंपल सी बात होता है E right plus E left. अब एक बात आप देखोगे कि सर आपने प्लस कर दिया, बुक में तो माइनस दिया है, ये माइनस इसलिए दिया कि राइट में जो भी होगा लेफ्ट में उसके जस्ट अपोजिट होगा, इसीलिए हम एनसीईआरटी में क्या करते हैं, ये, ये बात हम लोग जानते हैं, अच्छी तरह से जानना है, ये बात तो हमको जानना है, E right minus E left हमको जानना है, लेकिन हमको पता है कि जो बात राइट में हो रहा है उसके अपोजिट लेफ्ट में हो रहा है। यहाँ आरपी है तो यहाँ ओपी है, and RP and OP both are opposite phenomenon, तो यहाँ पॉजिटिव की जगह नेगेटिव आपके एनसीईआरटी में लिखा है, एनसीईआरटी में लिखा है, बट आप जब आगे क्लासेस में जाओगे, मतलब नीट या जेई की तैयारी करोगे, तो ये वैल्यू पता होनी चाहिए, ताकि जब हम किसी स्टैंडर्ड वैल्यू को पुट करें तब उसमें कोई गलती ना हो। साइन कन्वेंशन तो इंपॉर्टेंट है ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ हम लोग क्या लिखते हैं, एनसीईआरटी में लिखा रहता है E cell equal to E right minus E right minus E left, left, और E right minus E left, तो ई राइट है क्या, E cell equal to E right आपका क्या है, ई राइट आपका है E C U plus two oblique C U minus E Z N oblique Z N plus two. मतलब ई राइट मतलब आपका है R P, E cell equal to E मतलब R P reducing potential minus E oxidising potential. ये बात मैंने यहाँ लिख के रख दी है। अब आपको करना कुछ नहीं है। अगर हम इन केस ऑफ स्टैंडर्ड बात करें, in case of standard electrode potential, electrode potential, तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में E naught cell equal to E naught right minus E naught left हो जाएगा। कुछ कर रहा थोड़ी ना हमने, तो ये क्या हो जाएगा, E naught cell equal to E naught cathode minus E naught anode standard. और अगर हम बात करेंगे E naught cell equal to E naught C U plus two C U minus E naught Z N oblique Z N plus two, and this is the standard condition.
This is the standard electrode potential and this is the electrode potential of cell. अब आपने आरपी की वैल्यू फाइंड करी है नर्न्स्ट इक्वेशन के रिस्पेक्ट में, आपने ओपी की वैल्यू फाइंड करी है नर्न्स्ट इक्वेशन में, उसी वैल्यू को यहाँ रखेंगे और ई सेल की वैल्यू को हम लोग क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। समझ गए कि नहीं? करते हैं, करते हैं, रखते हैं। नोट कर लीजिए या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक मिनट में आपका अलग हो जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए उसका। ठीक, हो चुका। अब देखिए मैं इसको मिटाता हूँ, इसको मिटाता हूँ, इस सेल को भी मिटाता हूँ, आगे की कहानी को आगे बढ़ाता हूँ। इसके बाद आपका ये टॉपिक पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। 40-45 मिनट पढ़ाते हुए हो गया लगातार। अब आपको क्या मिला है, आपको मिला है E cell equal to E C U plus two C U minus E Z N oblique Z N plus two cathode minus anode, ये मिला है। एट इक्विलिब्रियम बेटा पता होना चाहिए, एट इक्विलिब्रियम आपको पता है ई सेल की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, क्योंकि ई इलेक्ट्रोड ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल आपका इक्विलिब्रियम पे रिड्यूसिंग पोटेंशियल के क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। अगर ये दोनों वैल्यू एक दूसरे की इक्वल हो जाएंगी तो ई सेल की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये पता होना चाहिए। अब इसी बात को नर्न्स्ट इक्वेशन के टर्म में हम लोग लिखते हैं। हमको पता है हो क्या रहा है, हमको पता है जो कैथोड है उस कैथोड पे क्या हो रहा है। कैथोड पे C U plus two plus two electron give C U, और एनोड पे क्या हो रहा है, एनोड पे हो रहा है Z N plus Z N gives Z N plus two two electron. अगर हम ओवरऑल प्रोसेस को एक साथ रिप्रेजेंट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे और होगा C U plus two reactant Z N reactant gives product में C U plus Z N plus two, ये बात आएगा। और अगर हम इसको रिवर्सिबली रिप्रेजेंट करते हैं तो कैसे रिप्रेजेंट कर लें, देख लीजिए। Q इक्वल टू हो जाएगा Z N plus two C U upon C U plus two Z N. ये बात होपफुली आपको समझ में आ गई होगी। अब <clears throat> हमको क्या करना है, हमको इस पूरे सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल लिखना है। कैसे लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे ई सेल इक्वल टू, यहां हम लोग पुट करेंगे रिड्यूसिंग पोटेंशियल जो नर्न्स्ट इक्वेशन वाला फाइंड किया था, ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल जो नर्न्स्ट इक्वेशन वाला फाइंड किया था, उसको रखने के बाद आपको इक्वेशन क्या मिलेगा वही मैं डायरेक्टली यहाँ लिख देता हूँ। चाहो तो आप काम क्या कर सकते हो, चाहो तो एक ऐसा काम भी कर सकते हो, थोड़ा सा लेंदी रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, मैं करके बताता हूँ। ये पता है अभी आपको, ये पता है ना, मिटाता हूँ मैं।
देख लीजिए, चाहो तो आप क्या कर सकते हो, देख लीजिए, चाहो तो आप क्या कर सकते हो, चाहो तो आप ऐसे कर सकते हो कि sir E cell equal to इसकी वैल्यू कितनी है, जो भी वैल्यू है उसकी वैल्यू रखो। आपको पता है E, E C U plus two C U equal to E naught C U plus two C U minus two point three zero three R T N F log one upon C U plus two. पता कि नहीं पता है ये बात? और ये इसकी वैल्यू पता है, इसकी वैल्यू पता है E Z N oblique Z N plus two equal to E naught Z N plus Z N, Z N plus Z N oblique Z N plus two minus two point three zero three R T upon N F log Z N plus two. ये पता है आपको। ये दोनों वैल्यू इसमें पुट कर दो। पुट करोगे तो क्या मिलेगा देख लीजिए, E cell equal to E naught cell, यही मिलेगा जो मैं लिख रहा हूं कंक्लूड करके, minus two point three zero three R T log, sorry, sorry two point three zero three R T N F log, यहां आपका जेड एन प्लस टू, यहां आपका सी यू प्लस टू, ये बात आपको मिलने वाला है। And this is the Nernst equation for galvanic cell, this is the Nernst equation for cell. अगर हम कहते हैं एट इक्विलिब्रियम, तो इक्विलिब्रियम पे पता है इस सेल की वैल्यू हो जाएगी जीरो, तो यहाँ हो जाएगा जीरो, तो ये चीज़ पूरा उधर चला जाएगा, तो मिलेगा E naught cell equal to two point three zero three R T upon N F log Z N plus two upon C U plus two, active mass of zinc ion upon active mass of copper ion. Standard condition में होगा तो इसकी मोलरिटी वन, इसकी मोलरिटी वन, तो वन वन लॉग वन की वैल्यू आपको फाइंड करनी पड़ेगी। तो ई not cell हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। अब आप बताइए कि आपको ये पूरी की पूरी कहानी समझ में आई नहीं आई। दो मिनट का समय देते हैं, नोट कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम है तो चैट बॉक्स में देखिए, और नहीं समझ में आया तो पूरा लेक्चर रहेगा, आप इसको दोबारा देख सकते हो। Thank you very much.